Hello students, warm welcome once again to the official channel of your Proactive Academy. This is here yours Karan Jha sir and आज मैं लेकर के आया हूँ पार्ट टू जो कल हम लोग डिस्कस कर रहे थे most important questions and topics guess paper यानी कि CBSE class 10 science का, उसका मैं पार्ट टू जो है कुछ चैप्टर्स बाकी रह गया था वही मैं आज लेकर के आया हूँ। सो वो देखते हैं और कंप्लीट करते हैं और जम करके तैयारी करते हैं। तो नेक्स्ट जो चैप्टर है हम लोग का जो कल बाकी था वो है रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन में सबसे पहले जो है यहाँ पर देख लेना है कि difference between sexual and asexual mode of reproduction. पहला जो चीज़ है sexual asexual mode of reproduction का डिफरेंस, तो क्या क्या हम लोग बोल सकते हैं, तीन पॉइंट्स एटलीस्ट तो याद रखना होगा। और याद रखना है कि कभी भी जो है एग्जाम्पल्स दे करके उसको जो है ना पॉइंट ऑफ डिफरेंस नहीं बनाना है। एग्जाम्पल्स जो है कोई भी पॉइंट ऑफ डिफरेंस नहीं होता है। तो सेक्सुअल एंड एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का दोनों का जो है तीन तीन पॉइंट्स करके वहाँ पर बना लेना है। फिर नेक्स्ट में आता है कि सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन जो है ना ये बेटर मोड क्यों है, सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन जो है बेटर क्यों है, क्यों होता है बेटर ओवर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। ठीक है, तो इसमें हम लोग बोल सकते हैं कि जेनेटिक वेरिएशन होता है, बेटर एडाप्टेबिलिटी होता है, सर्वाइवल रेट ज़्यादा होता है, फिर जाकर के जो है इवोल्यूशन ऑफ स्पेसिस होता है, ये हम लोग लिख सकते हैं। वही है यहाँ पर significance of sexual over asexual mode जो है ना, ये इसका आंसर और ये सेकेंड एंड थर्ड वाला का आंसर सेम ही होगा। फिर जो है बाइनरी फिजन इन अमीबा, इसका जो डायग्राम है ये बहुत ज़्यादा ही पूछा जाता है। डायग्राम एक बार बुक में देख लेना है। डायग्राम स्टेजेस जो होता है, ठीक है ना, चार स्टेजेस एनसीईआरटी बुक में जो है दिए हुए हैं, वो चारों स्टेजेस जो है डायग्राम को वो देख लेना है, वो अच्छे तरह से एकदम प्रैक्टिस कर लेना है। बहुत बार बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है एग्जाम्स में। फिर आता है कि फ्रेगमेंटेशन, रीजनरेशन, स्पोर फॉर्मेशन जो है इसका एग्जांपल्स। फ्रेगमेंटेशन कौन करता है ये देख लेना है, स्पायरोगैरा में होता है। रीजनरेशन जो है प्लेनेरिया में होता है। स्पोर फॉर्मेशन जो है ये सब फंजाई, राइजोपस ये सब में होता है। और फिर vegetative propagation bryophyllum and begonia पूछेगा कि लीव्स के जरिए जो वेजिटेटिव प्रोपागेशन होता है उसका दो एग्जाम्पल देने के लिए, तो ब्रायोफाइलम एंड बेगोनिया। और ये भी याद रखना है कि ब्रायोफाइलम एंड बेगोनिया का कौन सा पर्सन से न्यू लीव्स अराइज करता है, न्यू प्लांट्स अराइज करता है, तो वो है लीफ मार्जिन, लीफ का है लीफ मार्जिन। फिर है वेजिटेटिव प्रोपागेशन में आते हैं। वेजिटेटिव प्रोपागेशन में जो है इसका सिग्निफिकेंस देखना है कि सीडलेस प्लांट्स हम लोग कल्टीवेट कर सकते हैं बहुत कम समय में जो है in less in less time large number of plants, new plants can be produce. फिर जाकर के जो है डिजीज फ्री प्लांट्स प्रोड्यूस होते हैं, ये सब सारे चीज़। और है फ्लावर एंड डाइकोट सीड का, ये भी बुक में इसका डायग्राम है, तो वो डायग्राम देखना है। फ्लावर में से जो है ना कैलिक्स एंड कोरोला जो नॉन इसेंशियल होल्स होते हैं, याद रखना है कि नॉन इसेंशियल होल्स हम लोग किसको कहते हैं, कैलिक्स एंड कोरोला को कहते हैं। तो ये कैलिक्स एंड कोरोला का फंक्शन जो है ना क्या होगा, कैलिक्स का फंक्शन जैसे कि हम लोग को पता है Protection to ovary, ovary को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। फिर जाकर के कोरोला का जो फंक्शन है ये क्या करता है, it acts as a flag apparatus for insect pollinators. Insect pollination करवाने के लिए फ्लैग अपैरेटस का काम करता है, मतलब कि इंसेक्ट्स को जो है ना अट्रैक्ट करता है पोलिनेशन के लिए। ठीक है, कोई समस्या दुख दर्द यहाँ पर नहीं होना चाहिए। फिर नेक्स्ट में आता है कि सेल्फ एंड क्रॉस पोलिनेशन जो है ना इसमें ये दोनों के बीच का डिफरेंस, तो एटलीस्ट यहाँ पर टू टू पॉइंट्स करके जो है ना देख लेना है। पहले तो सबसे पहले हम लोग डिफिनीशन दे सकते हैं सेल्फ एंड क्रॉस पोलिनेशन का, और दूसरा पॉइंट में हम लोग क्या लिख सकते हैं कि सेल्फ पोलिनेशन जो है इसमें हाइब्रिड्स नहीं होते हैं ऑब्टेन, क्रॉस पोलिनेशन के द्वारा हाइब्रिड्स ऑब्टेन होते हैं। तो बहुत आसान है। यूनिसेक्सुअल एंड बाइसेक्सुअल फ्लावर्स का जो है ना कुछ एग्जाम्पल देख लेना है, जैसे कि मस्टर्ड होता है, पपया होता है, ककम्बर होता है, ये सब का जो है कौन यूनिसेक्सुअल है कौन सा बाइसेक्सुअल है, बुक में भी है, एनसीईआरटी बुक में इवन दिया हुआ है, तो इसका एग्जाम्पल्स देख लेना है। नेक्स्ट वन जो इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में वो है female and male reproductive system का डायग्राम्स। तो दोनों का जो है फ्रंट व्यू दिया हुआ है बुक्स में, एनसीईआरटी बुक में भी है और भी रेफरेंस बुक सब में मिलेगा। तो वो डायग्राम जो है ना वो प्रैक्टिस करना है। कई बार ऐसा होता है कि डायग्राम दे देता है और फिर लेबलिंग करने के लिए बोलता है कि ऐसे डायग्राम दे दिया, उसका एक पार्ट जो है ना ऐसे खींच करके ए दे दिया, बी दे दिया, तो ए क्या है, बी क्या है, ए का फंक्शन क्या होता है, बी का फंक्शन क्या होता है, इस पर ध्यान देना है। फिर नेक्स्ट वन आते हैं मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का prostate gland, seminal vesicle, testis, इसका फंक्शन क्या होता है। प्रोस्टेट ग्लैंड जो है प्रोस्टेटिक फ्लूइड प्रोड्यूस करता है, इससे क्या होता है मोटिलिटी प्रोवाइड होता है स्पर्म सेल्स को। फिर जाकर के seminal vesicle seminal fluid produce करता है, इससे क्या होगा, इससे जो है फ्रुक्टोस, इसमें जो है फ्रुक्टोज शुगर होता है, तो इससे जो है ना नरिशमेंट मिलता है स्पर्म सेल्स को। टेस्टिस का काम तो पता ही है, स्पर्म सेल्स प्रोड्यूस करना और फिर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन प्रोड्यूस करना। ओवेरीज और फेलोपियन ट्यूब का फंक्शन, ओवेरीज जो है एग सेल प्रोड्यूस करेगा और फिर ये क्या भी करेगा, एग सेल प्रोड्यूस करेगा और दो सेक्स हार्मोन प्रोड्यूस करता है, that is progesterone and oestrogen. Fallopian tube का फंक्शन क्या है, it is the site of fertilization होता है, है ना। It provides a passage for the movement of ovum and zygote into the uterus, तो ये भी देख लेना है। Structure and function of placenta बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछे जा चुके क्वेश्चन है ये। प्लासेंटा क्या होता है, पहले व्हाट इज प्लासेंटा, फिर जाकर के describe the structure and function of placenta, five marks में भी ये पूछ सकता है। बहुत बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में उठा करके देखो, उसमें जो है ना बहुत बार पूछे जा चुके हैं ये चीज़। फिर आता है कि अगर मेंस्ट्रुअल, अगर फर्टिलाइजेशन ऑफ ओवम नहीं होता है तो क्या होगा, तो हम लोग को पता है कि मेंस्ट्रुएशन होगा। So what is menstruation, how does menstruation take place, इसका जो है ना टू या थ्री मार्क्स में जो है ना प्रिपेयर करना है। मोस्टली मोस्ट प्रोबेबल ये है कि टू मार्क्स में इसका पूछा जाएगा। Methods of contraception, barrier method है, सर्जिकल मेथड है, फिर जा करके जो है केमिकल मेथड्स है, इंट्रायूटेरिन कंट्रासेप्टिव डिवाइसेस है। तो ये ऐसे टाइप में प्रिपेयर करना है फाइव मार्क्स के बेसिस पे। ये भी बहुत बार पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट ये सब चीज़ है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, जैसे कि मैंने आप लोग को बताया।
फिर यहाँ पर जो है सबसे मोस्ट इफेक्टिव, अभी जो चार पांच कंट्रासेप्टिव डिवाइसेस दिए गए हैं बुक्स में, कंट्रासेप्टिव मेथड दिए गए हैं, इसमें सबसे मोस्ट इफेक्टिव कौन सा है? हम लोग को पता है कि बैरियर मेथड का जो है condoms, they are the most effective contraceptive method. उसका रीजन बताना है कि क्यों, क्योंकि ये बहुत ही इजीली अफोर्डेबल होता है, एक्सेसिबल होता है, फिर जाकर के सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज प्रिवेंट करता है, कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होता है, बहुत सारे रीजन्स है कहने के लिए। फिर जाकर के ये रिवर्सिबल मेथड है, यानी कि परमानेंट मेथड नहीं होता है, है ना। बहुत आसान चीज़ है। और एसटीडी को कैसे प्रिवेंट करना है, तो avoid sex with unknown partner, avoid multiple sexual partners, फिर जा करके जो है यूज़ ऑफ, uh, बैरियर मेथड्स जो अभी हम लोग ऊपर में डिस्कस किए वो सब यूज़ करना है। हो गया इस चैप्टर में बस इतना ही है। एक बार जो है स्क्रीनशॉट बढ़िया से अच्छे तरह से एकदम ले लो, है ना। उसके बाद आता है फिर heredity and evolution. Heredity and evolution जो है इसमें सबसे पहले हेरिडिटी क्या होता है ये तो पूछने का ज़्यादा चांस नहीं है। यहाँ पर आते हैं जेनेटिक वेरिएशन क्या होता है। जब एक जनरेशन से दूसरा जनरेशन में कैरेक्टर्स ट्रांसमिट होता है तो पेरेंट्स का कैरेक्टर जो है ना वो हूबहू ट्रांसमिशन नहीं होता है, थोड़ा बहुत चेंजेस होकर के ही वो जो है ना ट्रांसमिशन होता है। That is known as genetic variation. उससे क्या सिग्निफिकेंस होता है कि उससे सर्वाइवल रेट बढ़ता है, adaptability of the organism to its environment बढ़ता है, फिर जाकर के जो है ना ऑर्गेनिक इवोल्यूशन होता है। तो ये सब सिग्निफिकेंस, दो तीन सिग्निफिकेंस याद रखना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में आता है कि मेंडल ने पी प्लांट्स ही क्यों सेलेक्ट किया अपना एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म करने के लिए, तो बहुत सारे रीजंस है उसका। सबसे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन है ये है कि उसके अंदर में बहुत सारे कंट्रास्टिंग फीचर्स होते हैं, इजीली ऑब्जर्वेबल कंट्रास्टिंग फीचर्स, ये एक पॉइंट हो गया। फिर जाकर के जो है easy to cultivate, perennial plant होता है, ये सब सारे तीन रीजन्स हम बता दिए, है ना। और एनसीईआरटी बुक्स में दो क्वेश्चन है, these are the two most important questions of this chapter. How did Mendel experiment so that traits may be dominant और रिसेसिव। तो इसका क्या करना है कि इसका फर्स्ट लॉ जो है ना मेंडल का, वो उसका स्टेटमेंट लिखना है, फिर जाकर के जो है क्रॉसिंग करके वो टॉल पी प्लांट और ड्वार्फ पी प्लांट जो है ना उसके बीच में क्रॉसिंग करके फर्स्ट लॉ जो है ना वो दिखाना है। ये थ्री मार्क्स का ये क्वेश्चन है, डोमिनेंट और रिसेसिव वाला। फिर अगर how did Mendel's experiment show that traits are inherited independently, तो ये फोर या फिर फाइव मार्क्स में ये पूछे जा सकते हैं। इसमें क्या करना है कि सेकेंड लॉ का स्टेटमेंट लिखना है, फिर क्रॉस परफॉर्म करना है, राउंड एंड येलो सीड्स एक हो गया, और फिर, अ, फीमेल पेरेंट जो है वो ले लेना है, ग्रीन एंड रिंकल सीड्स ले लेना है, रिंकल एंड ग्रीन सीड्स, उसके बीच में क्रॉसिंग करके फिर जा करके उसका कंक्लूजन, फिनोटाइपिक जीनोटाइपिक रेशियो, ये सब जो है ये सब सब कुछ, अ, निकाल करके ये दिखा देना है। नेक्स्ट है what is what is a gene. Gene क्या होता है, है ना, segment of DNA which encodes for a particular character. कहाँ पर लोकेटेड होता है ये, क्रोमोसोम में लोकेटेड होता है। डायरेक्टली न्यूक्लियस नहीं लिख देना है, ऐसे लिखना है it is located in the on the in DNA of the chromosome inside nucleus, ऐसे करके, ताकि सब कुछ जो है ना आ जाए एक ही आंसर में और एग्जामिनर जो है पूरा खुशम खुश हो जाए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि वुमेन को जो है ब्लेम नहीं करना चाहिए सक्सेसिवली गर्ल चाइल्ड प्रोड्यूस करने के लिए, ऐसा क्यों होता है, सोसाइटी में जो है वुमेन को ब्लेम किया जाता है। तो यहाँ पर जो है ना क्रॉसिंग करके दिखाना है, एक मेल और फिर फीमेल पेरेंट के बीच में एक्स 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 वाई के बीच में क्रॉसिंग करके दिखाना है। वहाँ पर जो है male produces two types of sperms, X type sperm, Y type sperm, और दोनों टाइप स्पर्म्स जो है ना उसका फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांसेस होता है फर्टिलाइजेशन करने का ओवम के साथ। तो यहाँ पर जो मैन अगर हम लोग जेनेटिकली देखें, जेनेटिक पॉइंट ऑफ व्यू से, तो यहाँ पर जो रेस्पॉन्सिबल है ना वो फीमेल रेस्पॉन्सिबल नहीं है, वो फादर जो है ना, फादर पेरेंट वो रेस्पॉन्सिबल है, because father produces two type of sperm cells. तो यही जो है ना लास्ट में जो है कंक्लूजन ये दे देना है कि वो भी जब फ्यूज़ करेगा तो वो चांस फैक्टर है, मैटर ऑफ चांस है। तो यहाँ पर जो है ना कोई किसी को ब्लेम नहीं कर सकता कि गर्ल चाइल्ड बार बार क्यों प्रोड्यूस हो रहा है। फिर मेंडल का फर्स्ट एंड सेकेंड लॉ जो है इस, इसके बेसिस पे कुछ न्यूमेरिकल्स पूछे जा सकते हैं, ये बुक में दिया गया है, एनसीईआरटी बुक्स में है कुछ questions F one generation, F two generation के बेसिस पे, तो थोड़ा सा जो है ना इसका प्रैक्टिस कर लेना है। ब्लड ग्रुप से रिलेटेड प्रॉब्लम्स, जैसे कि एक मदर एंड फादर है, मदर का ब्लड ग्रुप ए है, फादर का ब्लड ग्रुप ओ है, चाइल्ड ब्लड ग्रुप बी है, तो क्वारलिंग कर रहा है कि the child does not belong to the father, है ना। इस तरह के क्वेश्चंस जो है ना मज़ेदार क्वेश्चन सब ये सब पूछे जाते हैं। नेक्स्ट लाइट में आते हैं physicswallah पोर्शन में। तो सबसे पहले प्लेन मिरर, प्लेन मिरर क्या होता है, जिसका इन्फानाइट फोकल लेंथ हो, यानी कि रेडियस ऑफ कर्वेचर हो, उस स्फेरिकल मिरर को हम लोग प्लेन मिरर कहते हैं। तो उसका प्रॉपर्टीज, चार प्रॉपर्टीज दिया हुआ है कि इमेज डिस्टेंस ऑब्जेक्ट डिस्टेंस के बराबर होगा, इमेजेस जो है हमेशा virtual and erect image form होगा, फिर जा करके जो है size of the image is equal to size of the object के बराबर होगा, फिर लेटरल इन्वर्टेड इमेज होगा। ये सब जो है ना ये सब पढ़ लेना टू मार्क्स में। फिर पोल क्या होता है, प्रिंसिपल फोकस क्या होता है, एपर्चर क्या होता है, सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है मिरर का, ये पढ़ना है डिफिनीशन। फिर जा करके जो है देखो कनकेव एंड कन्वेक्स मिरर का इमेजेस है ना, डायग्राम्स है ना दिया हुआ, तो वो डायग्राम्स में सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो कनकेव मिरर का है, जब ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर पे हो तब, और फिर ऑब्जेक्ट जो है जब focal length, focus and pole of the mirror के बीच में हो तब, तब इमेज कैसा बनेगा उसका डायग्राम बनाना। और कन्वेक्स मिरर में तो पता ही है, कन्वेक्स मिरर में जो है ना हमेशा क्या बनता है, हमेशा जो है ना real invert, virtual erect and diminish बनता है, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। कन्वेक्स मिरर रियल इन्वर्टेड और फिर डिमिनिश इमेज बनता है, इसलिए वाइडर फील्ड ऑफ व्यू होता है, that is why they are used in rear view of vehicles. याद रखना रियर व्यू ऑफ व्हीकल्स में क्यों यूज किया जाता है कन्वेक्स मिरर को, क्वेश्चन पूछ सकते हैं। फिर मिरर फॉर्मूला है one by F equal to one by V plus one by U, तो उसके बेसिस पे जो है ना क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कैसा क्वेश्चन देखो, आ, कुछ दे देगा कि फोकल लेंथ एक मिरर का कॉन्वेक्स मिरर का इतना है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस इतना है, तो इमेज डिस्टेंस निकालो भाई, है ना। फिर जाकर के नेचर, इमेज कैसा बना है उसका नेचर निकालो, साइज निकालो इमेज का, magnification M equal to minus V by U formula है ना, तो उस, उस, उस फार्मूला से जो है ना साइज हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। फिर पोजीशन, इमेज कहाँ पर बना है, इमेज जो है मिरर के सामने बना है या फिर मिरर के पीछे बना है, कैसा इमेज बना है, इस पे बेसिस क्वेश्चन, इस पे बेस्ट क्वेश्चन थ्री मार्क्स में जो है ना प्रैक्टिस करना है। रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट क्या होता है, loss of reflection of light दो होते हैं, वो दोनों लॉस जो है ना वो पढ़ लेना है।
रिफ्लेक्शन का लॉ तो नहीं पूछेगा, है ना, क्योंकि ये बहुत आसान हो गया है, बच्चे का क्वेश्चन है। रिफ्रैक्शन का लॉ ये पढ़ना। फिर देखो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसको कहते हैं, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे बेसिस पे जो है ना ग्लास का, वाटर का, केरोसिन ऑयल का, ये सब पे बेसिस जो है ना क्वेश्चन पूछे जाते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बेसिस पे। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालो पूछेगा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना होता है बिना कोई इन्फॉर्मेशन का, ये तो डायरेक्टली नहीं पूछेगा क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सारा हम लोग याद नहीं रख सकते, इवन मुझे भी याद नहीं है, है ना, बहुत सारे महान आदमी को भी याद नहीं होगा। फिर लेंस फॉर्मूला और फिर लेंस फॉर्मूला से रिलेटेड प्रॉब्लम्स। लेंस फॉर्मूला क्या होता है, one by F equal to one by V minus one by U, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस, न्यूमेरिकल्स, ये थ्री मार्क्स में प्रैक्टिस करना है। उसके बाद देखो फिर कॉन्वेक कॉन्केव लेंस, कॉन्केव लेंस एक ही तरह का इमेज बनाता है, कौन सा, वही virtual erect and diminish image बनाता है। उसके बाद जो है ना कॉन्वेक्स लेंस, कॉन्वेक्स लेंस में प्रैक्टिस करना है मोस्टली जब ऑब्जेक्ट जो है सेंटर ऑफ कर्वेचर पर है और फिर फोकस एंड ऑप्टिकल सेंटर के बीच में हो, तब इमेज कैसा बनेगा, उसका डायग्राम, उसका डायग्राम प्रैक्टिस करना। फिर देखो डिफिनीशन में optical centre, principal focus of a lens, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पावर ऑफ ए लेंस क्या होता है, उसका जो है एसआई यूनिट क्या है, एसआई यूनिट जो है पावर ऑफ ए लेंस का डायोप्टर है। कॉन्केव लेंस का क्या होगा, माइनस होगा। कॉन्वेक्स लेंस का क्या होगा, प्लस होगा, है ना, पावर। और उससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स, थोड़ा सा फोकल लेंथ दे दिया है, पावर निकालो भाई, पावर दे दिया है, फोकल लेंथ निकालो। तो ऐसा क्वेश्चंस जो है ना पूछे जाते हैं टू मार्क्स जैसा में। नेक्स्ट देखो human eye and colourful world chapter है। मायोपिया हाइपरमेट्रोपिया दोनों का जो है डिफिनीशन पर हो, कैसे ये होता है, दोनों का जो है ना आई बॉल किसी में बड़ा हो जाता है, किसी में छोटा हो जाता है, लेंस कैसा हो जाता है, तो वो रीजन जो है ना, रीजन कैसे करके होता है वो पढ़ना है। और फिर रेक्टिफिकेशन मतलब कि हम लोग कैसे करेक्ट कर सकते हैं, मायोपिया हाइपरमेट्रोपिया को हम लोग कैसे सुधार सकते हैं, कौन सा लेंस यूज़ करेंगे, मायोपिया में कॉन्केव लेंस यूज़ करेंगे, हाइपरमेट्रोपिया में कॉन्वेक्स लेंस यूज़ करेंगे। यानी कि मायोपिया जो है बच्चों के लिए, स्टूडेंट के लिए होता है नेगेटिव पावर वाला, और फिर हाइपरमेट्रोपिया जो है पॉजिटिव पावर वाला, ये याद रखना है। डिस्पर्सन ऑफ लाइट क्या होता है, रेनबो कैसे फॉर्मेशन होता है, एमसीक्यूज में भी पूछे जाते हैं रेनबो का क्वेश्चन। तीन फेनोमेनन है, देखो क्या होता है, एक सबसे पहले होगा रिफ्रैक्शन, उसके बाद होगा क्या, उसके बाद होगा स्प्लिटिंग ऑफ लाइट, है ना, उसके बाद फिर डिस्पर्सन, यानी कि उसके बाद होगा total internal reflection of light. ये तीन फेनोमेना रेनबो कॉज करवाता है। स्टार्स ट्विंकल करता है, सबको पता है क्यों करता है स्टार्स ट्विंकल, क्यों करता है, रिफ्रैक्शन के कारण से ना, है ना, रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट के कारण से स्टार्स जो आता है लाइट वो रिफ्रैक्शन करता है बहुत दूर होने के कारण से। प्लानेट से जो आता है तो वो प्लानेट जो है पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट नहीं है, तो उससे बहुत सारे लाइट रेस आते हैं तो वो रिफ्रैक्शन नहीं कर पाते हैं, इसलिए जो है क्या होगा, प्लानेट्स ट्विंकल नहीं करते, तो इसका रीजन। फिर देखो एडवांस सनराइज डिलेड सनसेट कैसे होते हैं, या फिर क्वेश्चन ऐसे भी घुमा करके पूछ सकता है कि डे का लेंथ जो है चार minute gets lengthened by four minutes, एक दिन का जो लेंथ होता है वो चार मिनट कैसे लंबा हो जाता है, इसका रीजन वही है same, advance sunrise delay sunset, वही उसी वही आंसर इसमें भी होगा। इलेक्ट्रिसिटी में आते हैं, करंट क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस क्या है, और दोनों का एसआई यूनिट जो है ना वो डिफाइन करो, है ना। पोटेंशियल डिफरेंस करंट का एसआई यूनिट भी डिफाइन करो, फिर जाकर के जो है क्या होता है एसआई यूनिट, फिर करंट एंड पोटेंशियल डिफरेंस का डिफिनीशन ये पढ़ लेना। ओम्स लॉ क्या होता है, V equal to I R वाला जो है, और उससे रिलेटेड थोड़ा सा न्यूमेरिकल्स भी दे देगा, आई दे देगा आर निकालो, या फिर आई दे देगा आर दे देगा भी निकालो। रेजिस्टेंस ऑफ ए कंडक्टर जो है ना क्या होता है और उस पर कौन कौन से फैक्टर्स उसको अफेक्ट करता है, लेंथ होता है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन होता है, फिर जाकर के टेम्परेचर होता है, है ना, टेम्परेचर ऑफ द कंडक्टर। तो ये कैसे डिपेंड करता है, रेजिस्टेंस को कैसे अफेक्ट करता है, ये पढ़ लेना। रेजिस्टेंस एंड रेजिस्टिविटी पे बेस्ट क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, टू मार्क्स थ्री मार्क्स में, ये पढ़ लेना। फिर जाकर के देखो सीरीज एंड पैरेलल कनेक्शन जो है, सीरीज एंड पैरेलल कनेक्शन दो रजिस्टर दे दिया है, आर वन आर टू, तीन रजिस्टर दे दिया है, तीनों का वैल्यू दे दिया है, डायग्राम बना करके भी दे दिया है। अब इसका जो है ना ये करो, इसका जो है न्यूमेरिकल्स, इस पे बेस्ट न्यूमेरिकल्स है ना पूछे जाते हैं। फिर Joule's law of heating effect of electric current, यानी कि आ, ये जो है भी इसको H equal to I square R T, यहाँ पर जो हम फॉर्मूला दिए हैं इस पे बेस्ट जो है ना क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे कि देखो मोस्ट पॉपुलरली ऐसे करके क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि सीरीज एंड पैरेलल कनेक्शन में दो रजिस्टर्स को कनेक्ट किया गया है, दोनों का वैल्यूज जो है ना सेम है और हीट प्रोड्यूस कितना होगा उसका रेशियो निकालो। ठीक, इलेक्ट्रिक पावर क्या होता है, पहले जो हम लोग लाइट में पढ़े थे वो था लेंस का पावर, यहाँ पर है इलेक्ट्रिक पावर। इलेक्ट्रिक पावर क्या होता है, इसका एसआई यूनिट क्या होता है, वाट होता है, डिफाइन करो। न्यूमेरिकल्स बेस्ड ऑन, देखो पावर, पावर में तीन इक्वेशन हो सकता है, V V I is equal to I square R equal to V square by R, तो इस पे बेस्ट क्वेश्चन। फिर देखो इलेक्ट्रिसिटी बिल मंथली जो इलेक्ट्रिसिटी बिल होता है इसका अमाउंट कैलकुलेट करना, कैसे कैलकुलेट करेंगे, number of units consume into rate per unit. तो यूनिट जो है हम लोग किसको बोलते हैं, वन किलोवाट आवर को हम लोग यूनिट बोलते हैं। तो कितना जितना किलोवाट आवर यूनिट कंज्यूम किया है वो मीटर से हम लोग को देख लेना है, उसमें जो है ना रेट से मल्टीप्लाई कर देना है। फिर देखो properties of fuse wire, fuse wire जो यूज़ करते हैं हम लोग उसका प्रॉपर्टी क्या है, फिर इलेक्ट्रिक फिलाम इलेक्ट्रिक बल्ब का फिलामेंट जो होता है टंगस्टन, उसका प्रॉपर्टी क्या होता है। फिर जाकर के जो है ना इलेक्ट्रिक आयरन, इलेक्ट्रिक आयरन का जो हीटिंग एलिमेंट होता है, हीटिंग कॉइल जो होता है उसका प्रॉपर्टी क्या होता है, हाई रेजिस्टेंस होता है, हाई मेल्टिंग पॉइंट होगा, ये पढ़ना। Magnetic effects of electric current में आते हैं कि देखो दो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करता एक दूसरे के साथ, क्यों, रीजन क्या है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में है कि देखो करंट कैरिंग सोलेनॉइड जो है उसका प्रॉपर्टीज, उससे जो प्रोड्यूस होता है, एक करंट कैरिंग सोलेनॉइड दे दिया है, उससे जो प्रोड्यूस होता है मैग्नेटिक फील्ड, उसका प्रॉपर्टीज बताने के लिए, ये बहुत बार पूछे जा चुके हैं। सोलेनॉइड के अंदर में जो है ना मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसा होगा, यूनिफॉर्म होगा, पैरेलल होगा, है ना, यानी कि फील्ड स्ट्रेंथ जो है यूनिफॉर्म होता है, तो ये और फिर क्वेश्चन केस बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। Induction of current by one solenoid over the other, diagram दे देगा, एक सोलेनॉइड है, दूसरा सोलेनॉइड है, एक सोलेनॉइड में जो है ना करंट पास किया गया है तो उससे मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा, वही मैग्नेटिक फील्ड से जो है ना दूसरा सोलेनॉइड में क्या होगा, इलेक्ट्रिक करंट इंड्यूस होगा। इस तरह के क्वेश्चन देखे होंगे। तो ये केस बेस्ड क्वेश्चन इस पे जो है ना प्रैक्टिस करना, फोर मार्क्स में जो है पूछे आते हैं। देखना सैंपल पेपर्स में भी है इसके, इस पे बेस्ट क्वेश्चन पिछले साल सबका सैंपल पेपर में होगा। फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल पढ़ लेना। अल्टरनेटिंग करंट जो है वो डायरेक्ट करंट के ऊपर में ज़्यादा एडवांटेजेस क्यों होता है, फिर इलेक्ट्रिक अल्टरनेटिंग करंट और डायरेक्ट करंट एसी और डीसी का डिफरेंस क्या है। फिर कलर कोडिंग जो होता है, लाइव के लिए रेड वायर यूज़ करते हैं, न्यूट्रल के लिए ब्लैक इंसुलेशन वाला वायर, अर्थिंग के लिए ग्रीन इंसुलेशन वाला वायर, ये कलर कोडिंग जो है ये पढ़ना। और इन्वायरमेंट से जो है ना फिर देखो क्या क्या क्वेश्चंस आते हैं। एग्जाम्पल्स देने के लिए एक्वाटिक और टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम जो है ना इसका एग्जाम्पल्स देने के लिए पूछे आ चुके हैं। एक्वाटिक वाला का पूछे आ चुके हैं, टेरेस्ट्रियल का भी पूछ सकता है। एक्वाटिक में क्या आ गया, एक्वारियम आ गया, कैनल आ गया, पॉन्स आ गया, है ना, ये सब है। टेरेस्ट्रियल में क्या क्या आ सकता है, क्रॉप फील्ड, फिर जा करके जो है पार्क्स, गार्डन, ये सब। डिकम्पोजर्स का हमारे इकोसिस्टम में क्या रोल होता है हम लोग को पता है, न्यूट्रिएंट साइकिलिंग करता है, डिकम्पोज करता है डेड बॉडीज़ को, है ना, फिर जा करके जो है सॉइल का फर्टिलिटी को वापस लाता है। फूड चेन और फूड वेब के बीच में एटलीस्ट टू पॉइंट्स का डिफरेंस पढ़ लेना। और देखो ऐसे करके पूछे आते हैं कि प्लांट्स में सपोज फॉर एग्जांपल या फिर सन से जो है ना दस लाख जूल एनर्जी आया तो थर्ड ट्रॉफिक लेवल में जो है ना कितना एनर्जी होगा। फिर जा करके बायोमैग्निफिकेशन का हम यहाँ पर नहीं दिए जा, बायोमैग्निफिकेशन के बेसिस पे भी जो है ना यहाँ पर एक पॉइंट छूट गया है। बायोमैग्निफिकेशन के बेसिस पे जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि सबसे मैक्सिमम जो है मैक्सिमम टॉक्सिक केमिकल्स किस कौन सा ट्रॉफिक लेवल में होगा। तो ये याद रखना है कि सबसे जो है लास्ट वाला जो ट्रॉफिक लेवल होता है, सबसे हाईएस्ट ट्रॉफिक लेवल जो होता है ना, सबसे लास्ट वाला, उसमें जो है ना मैक्सिमम टॉक्सिक कंसंट्रेशन होगा, उसमें एक्यूमुलेट होगा। ये पढ़ लेना है, याद रखना है। इस पर बेस्ट वन मार्क में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ओजोन लेयर कैसे डिप्लेट हो रहा है, ओजोन डिप्लेटिंग सब्सटेंसेस रिलीज होने के कारण से, जैसे कि C F C, H C F C ये सब होता है, मिथाइल ब्रोमाइड, फ्रियॉन, ये सब के कारण से। उससे क्या क्या इफेक्ट होता है, स्किन कैंसर होता है, है ना, क्रॉप प्रोडक्टिविटी डिक्रीज होता है, फिर जाकर के जो है इन्फेंट फिटस का जो है डेथ होता है, स्किन एलर्जीज होता है, ये सब सारे चीज़। फिर जाकर के जो है कैटरेक्ट होता है हमारे आइज़ में। गार्बेज का मैनेजमेंट कैसे करेंगे, वेस्ट का मैनेजमेंट जो है चार चीज़ दिया हुआ है, देखो इंसिनरेशन करके, फिर लैंडफिल ट्रीटमेंट करके, फिर जाकर के जो है थ्री आवर्स एडॉप्ट करके, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट एडॉप्ट करके, ये सब सारे चीज़ पढ़ना है। बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट दोनों जो है ना हमारे इन्वायरमेंट को पोल्यूट करता है, कैसे पोल्यूट करता है ये पढ़ लेना है। अब देखो पहले हम लोग जो है देखते होंगे कि चाय वो पीने के लिए दुकान सब में जो है ना प्लास्टिक कप दिया था, जो डिस्पोजेबल प्लास्टिक कप। अब जो है पेपर कप्स का इस्तेमाल किया जाता है, तो क्यों? क्योंकि पेपर कप्स बायोडिग्रेडेबल होता है। फिर जाकर के जो है ना पेपर कप्स जो है ना can be disposed more easily without producing, without causing much air pollution, है ना। फिर जाकर के 3 R's of waste management जो है रीयूज, रिड्यूस, रिसाइकल, ये तीनों आर्स जो है ये पढ़ लेना है। Thank you so much my dear students for, uh, enjoying this class. Hope it will help you so much to score 90 plus marks in this, uh, boards examination. And this is my contact number. You can contact me anytime for any inquiries regarding this, uh, importance or, uh, any confusions or any doubts that you have. और हम लोग का जो है न्यू सेशन का बैचेस जो है 25 मार्च से 2023 का 25 मार्च से जो है ना क्लासेस 7 से लेकर के क्लासेस 12 तक का जो है न्यू बैचेस स्टार्ट होने वाला है। Okay, the address as you know, opposite to Janta Marbles, near Bilal Masjid, Insan School Road, Kishanganj. This is from Proactive Academy. <coughs> Thank you so much. New batches हम लोग को ओपन होने जा रहा है, तो अपने फ्रेंड्स सबसे, अपने नियर एंड डियर वंस जो है उससे शेयर करो and please hit like and subscribe the channel. Thank you so much. Best of luck for your examination.